तो आप लोग भी जानना चाहते हैं आपका whatsafe message किसी अन्य परसं को भेजना चाहते हैं अगर वो डिलीट कर दिया है तब वी आप उसका message पूरा ड़ीट कर सकते हैं आप किसी विक्टी का message ड़ीट करने के लिए कीसी का whatsafe करने के लिए आपको उसके वाटसप पे जाना है एंड मैं सेटिंग बताऊंगा आगे समझ लीजिएगा वो अगर अपना चैट डिलीट भी कर दिया है तो आप उसका चैट पार सकते हैं कैसे वो सेटिंग आप देखिएगा तो आपको पतर चल जाएगा अगर आपको ऐसी व स्क्रीन पर अगर आप चाहते हैं कि वाकॉन से सेटिंग जानना चाहते हैं तो वाटसप पे आपका पुराना चैट वापिस कैसे लाएट डिलीट होने के बाद भी तो आपको वाटसप उपें करने के बाद आपको उसके प्रोफाइल पे क्लिक करना है क्लिक करने के बाद तो यहां पर three dots दिखेगा, three dots पर click करना है, नीचे आप देखेंगे more का option दिखेगा, more पर click करना है, उसके बाद export chat दिखेगा, export chat पर आपको click करना है, अब इसका chat आप कहीं भेजना चाहते हैं, या आप रखना चाहते हैं, save करके, या तो message delete कर दिया है, आप नहीं पढ़ पा आप इसको भेजना चाहते हैं, इसका पूरा chat, तो आपको click करना है, इसका पूरा chat आपको send कर देना है, तो इसके पास send हो जाएगा, जैसे कि उसके पास यह पहुंच जाएगा chat तो इस पर click करेगा, तो इसका पूरा chat open हो जाएगा, यह पूछेगा किस से खोलना चाहते है नियुकριं के लिखे थे पूरा तो कोुरा चैट मैंने जो tantal तो माइसमी लिखिए आसे देख सकते हैं किसे का पुराँ चैट कैसे आप के सब्सक्राइब起सा